फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है सेल और परचेज ऑफ शेयर्स या Mutual Fund को income tax return ITR one में कैसे फाइल कर सकते हैं, इसकी रिपोर्टिंग आपको किस तरीके से करनी है, सब कुछ यहाँ पर कवर करने वाले हैं। सबसे पहले इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot income tax dot G O V dot in. इस पर मैं यहाँ पर लॉगिन करूंगा। लॉगिन करके मैं आपको चेक करके यहाँ पर बताऊंगा कि ए I S में किस तरीके की अगर यहाँ पर इनकम हो रही है तो आप I T R one file कर सकते हैं। I T R one के लिए आप कब एलिजिबल होंगे या फिर आपको I T R to या थ्री में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है लॉगिन करने के बाद आपको ए I S check कर लेना है एक बार। अब यहाँ पर इस वाले ए I S में जो है salary की इनकम आ रही है, interest from saving bank account आ रहा है, इंटरेस्ट फ्रॉम डिपॉजिट्स परचेज आ रहा है, ठीक है, परचेज ऑफ सिक्योरिटीज, यूनिट्स और Mutual Fund. तो देखिए यहाँ पर जो है केवल और केवल परचेज की ट्रांजेक्शन है, मतलब यहाँ पर जो है इस केस में सेल्स की ट्रांजेक्शन नहीं है, तो यहाँ पर परचेज की ट्रांजेक्शन ही है। तो इस केस में जो है I T R one file हो सकती है। I T R one यहाँ पर फाइल की गई है और I T R one file करके इसका जो है यहाँ पर रिफंड भी प्रोसेस कराया गया है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये I T R one file हुई थी, इस पर्टिकुलर डेट में फाइल की थी और यहाँ पर जो है प्रोसेस में रिफंड आ चुकी है। रिफंड का स्टेटस भी मैं यहाँ पर आपको एक बार चेक करा देता हूँ। तो जहाँ पर आपने केवल और केवल परचेज की होगी, ठीक है, तो ये यहाँ पर जो है रिफंड भी आ चुका है। तो इस केस में I T R one file की गई थी जहां पर आपने शेयर्स की या Mutual Fund की केवल परचेज की है, कोई भी सेल नहीं की, ना ही कोई रिडम्पशन किया, ठीक है। दोनों वर्ड्स यहाँ पर समझ लीजिएगा। तो उस केस में आप I T R one file कर सकते हैं। आपका अगर रिफंड बनना है तो आप इजीली आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन जहां पर आपको सेल्स की ट्रांजेक्शन्स भी आ रही है, sales of security, sales of mutual funds अगर आपको आ रहे हैं तो फिर आपको I T R two file करना मैंडेटरी, I T R two he file करिएगा। ऐसा ना हो कि आपने I T R one file कर दी, I T R one process भी हो गई, आपको रिफंड भी मिल गया, बाद में जो है आपको इनकम टैक्स से नोटिस आ जाए, क्योंकि इनकम मिसमैच के केस में काफ़ी सारे नोटिस डिपार्टमेंट की तरफ से इशू किए हैं। लास्ट टू ईयर्स के भी ऐसे काफ़ी सारे एस एस सी के बाद नोटिस आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको सेल्स और परचेज करने पर अगर कैपिटल गेन की इनकम हो रही है, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ रहा है, मैं आपको यहाँ पर वो भी चीज़ दिखा देता हूँ अभी। अगर सेल्स की इस टाइप की ट्रांजेक्शन आ रही है फिर आपको I T R to में जाना पड़ेगा। मैं आपको यहाँ पर सेकंड केस दिखाता हूँ। यहाँ पर एक सेकंड केस है, इसमें salary की इनकम भी आई हुई है, उसके अलावा जो है सेल्स ऑफ सिक्योरिटीज आई हुई है, परचेज आई हुई है, कुछ बिजनेस रिसिप्ट्स भी आई है। तो अगर आपके बिजनेस या प्रोफेशन की इनकम हो रही है या फिर आपने, अ, शेयर्स में ट्रांजेक्शन करते हुए एफ एन ओ ट्रेडिंग किया है, इंट्राडे ट्रेडिंग किया है, तो I T R three आपको फाइल करनी पड़ेगी। I T R one या टू या फोर फाइल मत करिएगा, आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, कोई बेनिफिट नहीं है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि सर केवल परचेज आपने अगर की है तो भी I T R में दिखाना जरूरी है? नहीं, परचेज के केस में ऐसा फाइल करना मैंडेटरी नहीं है। इनकम जो है वो इनकम पर, इनकम टैक्स जो है वो इनकम पर एप्लीकेबल है। जब आप सेल्स कर रहे होंगे, वो सेल की कैटेगरी जो है long term short term capital gain या इंटरडे ट्रेडिंग से प्रॉफिट एंड लॉस, तो उस केस में वो बिजनेस इनकम में चले जाता है और बाकी short term long term capital gain में कैपिटल गेन की इनकम में आता है। salary के फाइव, salary के जो है यहाँ पर हेड में salary की इनकम आएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज की आएगी, कैपिटल गेन में कैपिटल गेन की इनकम आएगी। उसके अलावा बिजनेस प्रोफेशन का आपका एक शेड्यूल हो गया, उसमें बिजनेस प्रोफेशन की आपकी इनकम आएगी और अगर कोई रेंटल इनकम आ रही है तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम में कवर होगी। पांच हेड्स के अंडर में इनकम है, उसी के अकॉर्डिंग आपको आईटीआर का सिलेक्शन करना होता है। यहाँ पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो अपलोड की हुई है, प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं कि ITR one two three four कब कब आपको फाइल करने हैं। तो ये आपका कंफ्यूजन दूर हो गया। सेल के केस में आपको दिखाना जरूरी है, आईटीआर टू या थ्री में जाइएगा। परचेज के केस में दिखाना जरूरी नहीं है कि परचेज ऑफ सिक्योरिटीज या Mutual Fund आपने लिए हैं तो उनको आपको आईटीआर में दिखाना है। आपकी सैलरी इनकम है, सिंपल इंटरेस्ट की इनकम है, अदर इनकम आ रही है, तो उसको मिलाकर आप आईटीआर वन में जा सकते हैं। तो आईटीआर वन आप फाइल कर सकते हैं परचेज ऑफ सिक्योरिटीज के केस में, ठीक है। वहाँ पर कोई ऐसा एसेस मैंडेटरी नहीं है। अगर बिजनेस इनकम है तो फिर आप आईटीआर फोर में भी जा सकते हैं। लेकिन अगर सेल्स हो रही है, sales of security mutual fund, फिर आपके पास आईटीआर टू या थ्री बचेंगे। तो आईटीआर टू के लिए भी और थ्री के लिए भी, उसके अलावा हर टाइप की आईटीआर के, जैसे सीनियर सिटीजन की आईटीआर, डिफेंस पर्सन की आईटीआर हो, आईटीआर वन टू थ्री फोर, टीडीएस के फुल फुल रिफंड, सबके लिए डिटेल्ड वीडियो यहाँ पर अवेलेबल है। आप एक बार वीडियो देख लीजिएगा, आपको उससे आइडिया हो जाएगा किस तरीके से आपको प्रोसीड करनी है। इनकम टैक्स और जीएसटी के यहाँ पर काफ़ी सारे वीडियोज अपलोडेड हैं। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, पर लेकिन वीडियो देखें और आगे शेयर जरूर करें ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल जाए। कोई भी इनकम हाइड करते हुए आईटीआर फाइल मत करिएगा, आगे चलकर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आपकी आईटीआर फाइल अगर आपने कर दी, प्रोसेस नहीं होगी, प्रोसेस हो जाएगी, फिर आपको दोबारा से रिवाइज आईटीआर फाइल करनी पड़ेगी। अगर बाद में आते हैं नोटिस तो फिर असेसमेंट होते हैं, उस केस में फिर आपको इंटरेस्ट और एडिशनल पेनल्टी भी देनी पड़ सकती है। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।